हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे इंग्लिश class 7 स्टारबर्स्ट जो बुक है ऑल चैप्टर्स के क्वेश्चंस एंड आंसर्स। हमने इस वीडियो में जितने भी पूरे चैप्टर्स हैं English class 7 starburst book के, इस वीडियो में हमने हर एक लेसन्स के जो आंसर्स है उसको मौजूद कराया है, या आप यहाँ से आसानी से आपको मिल सकता है। तो देखते हैं, बने रहिए इस वीडियो में। तो सबसे पहले लेसन की अगर हम लोग बात करें तो इस लेसन का नाम है Frank's adventures in Toyland. Frank's adventures in Toyland जो इस लेसन का जो सोल्यूशन है देखते हैं, बेसिकली यहाँ से शुरू होती है, ठीक है। मैं यहाँ पर मार्किंग कर दे रहा हूँ, इस चैप्टर की जो सोल्यूशन है यहाँ से शुरू होती है, ठीक है। जो पहले क्वेश्चन फर्स्ट का जो आंसर है वो यहाँ से, यहाँ से आप लिख सकते हो, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, या तो वीडियो पॉज करके आप नोट कर लो, या तो इसकी स्क्रीनशॉट ले लो, ताकि आप अच्छे से नोटबुक भी बना सकते हो इससे। अब क्वेश्चन टू की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सोल्यूशन दिया है। बाकी जो क्वेश्चन है यहाँ पे है क्वेश्चन थ्री, ठीक है। मैं मार्किंग कर रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ से और यहाँ तक, ठीक है। आप यहाँ से ले सकते हैं इसकी स्क्रीनशॉट। थर्ड का क्वेश्चन है, आंसर है, फोर्थ का आंसर है, फिफ्थ का आंसर है, सिक्स का आंसर है, ठीक है। आशा करता हूँ आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब देखते हैं बी थिंक एंड आंसर्स के जितने भी सोल्यूशन है यहाँ पर है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे दो क्वेश्चन है, लेकिन दो क्वेश्चन में ए और बी करके दिया गया है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मार्किंग कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले सकें इसका, या तो मैं इसको जूम कर दूं कि आप अच्छे से इसको देख सकें, ठीक है। यहाँ पे सेवन का ए का आंसर, सेवन का बी का आंसर और सेवन का एट का जो ए का आंसर है और सेवन एट का जो बी का आंसर है और एट का सी का आंसर है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ से देख सकते हो। Okay, Frank's adventure in Toyland का जो आ, मैं एक बार और दिखा देता हूँ आपको, जो सोल्यूशन है यहाँ से स्टार्ट होती है, question first and second. Okay, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है थ्री फोर फाइव सिक्स जो आंसर है यहाँ पे, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ले सकते हैं इसकी।
और यहाँ पे बी दिया थिंक एंड आंसर, इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये थी लेसन फर्स्ट की सोल्यूशन। अब बढ़ते हैं लेसन टू के सोल्यूशन की ओर। ये जो दिख रहा है आपको यहाँ पर क्या है, ये, अ, ग्रामर वगैरह है। आप अगर चाहें तो ग्रामर वगैरह भी नोट कर सकते हैं यहाँ पर, लेकिन मैं सिर्फ आपको चैप्टर्स के जितने भी सोल्यूशन है आपको मैं दिखा रहा हूँ। अब अगर हम लेसन टू की बात करें, ठीक है, वह है the first man on the moon. जो इसकी जो सोल्यूशन है इस चैप्टर की वो यहाँ से स्टार्ट होती है। यहाँ पर नीचे से देख सकते हैं रीडिंग, रीड एंड आंसर, ठीक है। लेसन फर्स्ट की जो क्वेश्चन है, लेसन टू है, क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर है, क्वेश्चन टू का आंसर है, और यहाँ पे क्वेश्चन थ्री का आंसर है, क्वेश्चन फोर का आंसर है, क्वेश्चन फाइव का, क्वेश्चन सिक्स का आंसर है, ठीक है। और यहाँ पे सी का आंसर है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर हम बात करें बी थिंक एंड आंसर की, तो यहाँ पे है, यहाँ से स्टार्ट होती है सेकेंड वाला क्वेश्चन थिंक एंड आंसर के। लेसन सेवन का जो आंसर है यहाँ पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और भी होगी यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर है लेसन एट की आंसर। मैं मार्क कर दे रहा हूँ ताकि आप इसको इसकी स्क्रीनशॉट ले सकें, ठीक है। अब लेसन नाइन की जो बात करें यहाँ पर, लेस क्वेश्चन नाइन की बात करें जो यहाँ पर है, यहाँ से यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेनी है आपको। नाइन का आंसर है या टेन का आंसर है, ठीक है। तो ये थी पूरी लेसन टू की सोल्यूशन। यहाँ से स्टार्ट होती है लेसन टू की सोल्यूशन। मैं एक बार और दिखाना चाहूँगा आपको ताकि प्रॉब्लम ना हो। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। और यहाँ पर क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ पर है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और भी नीचे है जहाँ तक स्क्रीन में आ रही है, यहाँ से स्क्रीन स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट होती है सी का, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। और जो बचे कुछ यहाँ पर है क्वेश्चन एट एंड नाइन और टेन, ये तो क्वेश्चन एट का आंसर है, ठीक है। और यहाँ पर क्वेश्चन नाइन का आंसर यहाँ पर क्वेश्चन नाइन और क्वेश्चन टेन का, ठीक है। नाइन का यहाँ पर है, क्वेश्चन टेन का यहाँ पर है, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग लेसन, अगर हम बात करें लेसन नहीं है, ये पोएम है और इस पोएम का नाम है द वुड, ठीक है। द वुड की जो सोल्यूशन है वो यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होती है। आप इसको नोट कर लीजिएगा, यहाँ से यहाँ तक स्क्रीन शॉट ले लीजिए, ठीक है, हो गया। आगे बढ़ते हैं।
और यहाँ भी है फोर फाइव सिक्स, ठीक है, फोर फाइव का सी का टिक एंड आंसर है। अगर हम बात करें बी का थिंक एंड आंसर का, तो यहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ से यहाँ तक जाएगी, ठीक है, सेवन एट नाइन, ठीक है, सेवन एट नाइन क्वेश्चन का आंसर है यहाँ पर। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अच्छे से। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर टेन का है, ठीक है, टेन का जो आंसर है यहाँ पर है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये था द ऊँट चैप्टर का सलूशन। अब आगे बढ़ते हैं। अगर हम बात करें लेसन थ्री का, उसका नाम है the cockroach that wrote music, और इसकी जो क्वेश्चन आंसर है वो यहाँ शुरू होती है। रीड एंड आंसर, पहला जो क्वेश्चन का आंसर है वो है सेकेंड, ठीक है, सेकेंड पर टिक कर दीजिएगा। आप इससे नोटबुक भी बना सकते हो अच्छे से, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन, ये जो आंसर्स है या सोल्यूशन है पूरे हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है। इसमें बेझिझक आप नोटबुक बना सकते हो। अब बी का पहला सही है, सी का सेकेंड वाला सही है, डी का थर्ड वाला सही है और ई का फर्स्ट वाला सही है। किस चैप्टर का? थर्ड का, the cockroach that wrote a music. अब हम आगे बढ़ते हैं बी थिंक एंड आंसर में, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट होती है B think and answer. Second का जो आंसर है वो यहाँ से स्टार्ट होती है, थर्ड का आंसर जो है यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है। और यहाँ पर बात करें फोर्थ की, फोर्थ की जो आंसर यहाँ से स्टार्ट होती है और फिफ्थ की जो आंसर है यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, ताकि आप इस क्वेश्चन का आंसर्स आप अपने नोटबुक में भी लिख सकें आसानी से, ठीक है। आगे बढ़ें, ठीक है। और यहाँ पे सिक्स की बात करें, ठीक है, यहाँ पे फाइव के यहाँ तक आया है, ठीक है, आप देख सकते हैं फाइव यहाँ पर है ना, तो इसकी जो आंसर है, ठीक है, वो यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, ठीक है। इसकी भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं सिक्स की, सिक्स एंड सेवन, दो क्वेश्चन यहाँ पर भी हैं, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सिक्स का आंसर है यहाँ पर, ठीक है, और सेवन का आंसर है यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब लेसन फोर की बात करें तो उसका नाम है बड़े गुलाम अली खान, ठीक है, बड़े गुलाम अली खान। तो यहाँ इस चैप्टर का जो सोल्यूशन है वो यहाँ से स्टार्ट होती है, नीचे चलते हैं, यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है।
यहाँ से स्टार्ट होती है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर पहला का जो, पहला का ये जो सेकेंड वाला सही है, पहला का जो बी है वो थर्ड वाला सही है, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। First, second, third, fourth, fourth, first, fourth question तक यहाँ पर आंसर है। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दिया B think and answer. Think and answer जो मैं पाँच, पाँचवें नंबर से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका भी। पाँचवें का एक आंसर यहाँ पर दिया है, ठीक है। बी का आंसर यहाँ पर दिया है, सी का आंसर यहाँ पर दिया है। पाँचवें का ए, पाँचवें का बी, पाँचवें का सी, ठीक है, थिंक एंड आंसर में। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पाँचवें का सी तक यहाँ तक है, ठीक है। और लास्ट में जो है सी, सिक्स का सी सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब सेवन्थ है, सेवन्थ का ए बी सी यहाँ तक है, ठीक है। थिंक एंड आंसर, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सेवन का ए का आंसर यहाँ पर है, सेवन का बी का आंसर यहाँ पर है, सेवन का सी का आंसर यहाँ पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं यहाँ पे एक पोयम जिसका नाम है माई सॉन्ग। अब इस पोयम माई सॉन्ग का जो क्वेश्चन, जो आंसर्स है, सोल्यूशन है, वो यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है। पहला का सी सही है, दूसरे का बी सही है, तीसरे का बी सही है, चौथे का ए सही है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब इसी के बाद जस्ट शुरू होता है B think and answer, screenshot ले लीजिए। पांचवे का जो आंसर है वो ये है। अगर हम नीचे जाएं तो और आंसर्स दिए गए होंगे यहाँ पर, ठीक है। पांचवें का जो आंसर है यहाँ पर भी है। अब जो छठा का जो आंसर है यहाँ से स्टार्ट होता है, छठा और सातवां, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, ठीक है। Question number seven, six and seven का जो सोल्यूशन है वो यहाँ पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब जो नेक्स्ट जो सोल्यूशन है वो है Irish stew by the river side, lesson five. जो लेसन फाइव का जो सोल्यूशन है वो यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से स्टार्ट होता है, रीड एंड आंसर सा। तो आप क्या करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर, क्वेश्चन सेकेंड का आंसर, क्वेश्चन थर्ड का आंसर, यहाँ पर क्वेश्चन फोर्थ का आंसर। इस सॉल्यूशन में सिर्फ आपको आंसर्स दिखेंगे, क्वेश्चंस नहीं है। क्वेश्चन तो बुक में दिए गए हैं, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है टोटली। आपको क्या करना है, बुक में जाना है और यहाँ पर जो भी सॉल्यूशन दिए हैं उसको मैच करा के क्या करना है, आपको नोटबुक में अच्छे से लिख लेना है। बी थिंक एंड आंसर की बात करें तो यहाँ से स्टार्ट होती है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार मैं मार्क लगा देता हूँ, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। और क्वेश्चन यहाँ पर सेवन का क्वेश्चन यहाँ पर है, एट का है क्वेश्चन, नाइन का क्वेश्चन यहाँ पर है, ठीक है। सोल्यूशन यहाँ पर है, मार्क लगा देता हूँ ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लें या वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हो या नोट कर सकते हो, ठीक है। हो गया, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन टेन यहाँ पर है, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन टेन की, ठीक है। वीडियो पॉज करके भी देख सकते हो या तो स्क्रीनशॉट लेके आप अपने नोटबुक में लेसन टेन जो क्वेश्चन है उसका आंसर है यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे लेसन सिक्स की। जो लेसन सिक्स है इसका बेसिकली नाम है वायर्ड म्यूजियम, ठीक है, वायर्ड म्यूजियम। अब इसकी जो सोल्यूशन है, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ से शुरू हुई है। इस चैप्टर की सोल्यूशन जो है वो यहाँ से शुरू हुई है, यहाँ से शुरू हुई है, ठीक है, यहाँ से। अब जो क्वेश्चन फर्स्ट है वो आप देख सकते हो यहाँ पर आंसर है इसका, ठीक है। क्वेश्चन सेकेंड है वो यहाँ से आंसर है, क्वेश्चन थर्ड का यहाँ से आंसर है। मैं मार्क लगा दे रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ते हैं तब, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर दिया है लेसन क्वेश्चन फोर, क्वेश्चन फोर का आंसर यहाँ पर, क्वेश्चन फिफ्थ का आंसर यहाँ पर, क्वेश्चन सिक्स का आंसर यहाँ पर है, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर बी दिया है थिंक एंड आंसर, ठीक है। काफ़ी बड़ा बड़ा क्वेश्चन है यहाँ पर, आपको इसको स्क्रीनशॉट लेनी ही पड़ेगी या तो वीडियो पॉज करके आप क्या करें देख लें। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन का जो आंसर है वो यहाँ पर है, क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर है वो यहाँ पर है और क्वेश्चन नंबर नाइन का जो आंसर है यहाँ पर है। और ये जो चैप्टर था वाइड म्यूजियम लेसन सिक्स का है, ठीक है, आप देख सकते हैं टेन तक था तो टेन तक हो गया, ठीक है, यहाँ तक नोट करना है आपको। बढ़ते हैं अगले लेसन की तरफ। जो अगला लेसन है वो है you are old father William. ये क्या है, एक पोयम है, ठीक है। अब पोयम में क्या है, इसमें ढेर सारा जो ऐसा क्वेश्चन है वो इसमें टिक करने के लिए दिया है, टिक करने के लिए दिया तो यहाँ पे ए है, यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे पहला का सी सही है, दूसरे का भी सी सही है, तीसरे क्वेश्चन का जो बी है वो सही है, फोर्थ क्वेश्चन का ए सही है और फिफ्थ क्वेश्चन का बी सही है, ठीक है, हो गया नोट।
एवरीवन डन, नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब बी थिंक एंड आंसर, ठीक है। अब बी थिंक एंड आंसर का बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर बेसिकली तीन क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। और भी क्वेश्चन है बट यहाँ पर स्क्रीन में तीन क्वेश्चन आ रहे हैं। यहाँ पर सेवन का आंसर, क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर है, क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर यहाँ पर है, और क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर है वो ये है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, मार्क मैं लगा दे रहा हूँ एक बार और, ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकें, ठीक है। चलते हैं आगे। अब यहाँ पर देखते हैं नाइन दिया है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन दिया है यहाँ पर, आप नोट कर लीजिए इसको, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, नाइन, नाइन का जो आंसर है आप देख सकते हैं यहाँ तक है, ठीक है, ये नहीं थोड़ा नहीं है और भी है, ठीक है, यहाँ तक है। और क्वेश्चन जो टेन का आंसर है आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट वाला बड़ा भी है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक क्या करना है आपको, स्क्रीनशॉट ले लेना है। हम्म, आगे बढ़ते हैं। अब लेसन सेवन का जो नाम है वो है the girls who love to read, ठीक है। और इस चैप्टर का जो सोल्यूशन है वो यहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होती है, और इसको नोट भी कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो आंसर यहाँ से स्टार्ट होता है, क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर है यहाँ से है, क्वेश्चन नंबर थ्री का जो है आंसर यहाँ पर है, और जो फोर है वो सी का सी सही है, और फिफ्थ में जो है बी सही है, और सिक्स जो है वो क्या कर सकते हैं, six A B C D तक है, ठीक है। तो यहाँ तक नोट करते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, आराम से सोल्यूशन कर लीजिएगा नोटबुक में। अगर हम नेक्स्ट बढ़े तो ये है B think and answer. B think and answer है वो है सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं, सेवन का जो सोल्यूशन यहाँ तक था, ठीक है, यहाँ तक था। हाँ, आठवां, जो आठवें क्वेश्चन का जो आंसर है वो यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। नवे का जो है देख सकते हैं वह है यहाँ से यहाँ तक, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दसवां, दस क्वेश्चन है इसमें, जो दसवां क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन है इसमें, वह है यहाँ से यहाँ तक। इसकी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम करेंगे बात अगले जो चैप्टर है उसका नाम है सरसम्मा ललिता। सरसम्मा ललिता जो है लेसन एट है, और लेसन एट की जो सोल्यूशन है या आंसर है वो यहाँ से शुरू हो रही है, यहाँ से है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर यहाँ पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर दिया है थ्री का बी का जो आंसर यहाँ पर है, फोर का बी का आंसर यहाँ पर है और फिफ्थ का भी आंसर यहाँ पर है, ठीक है। अब बात करते हैं बी थिंक एंड आंसर की, तो यहाँ पर सिक्स से लेकर सेवन क्वेश्चन तक यहाँ पर है, नोट कर लीजिए या वीडियो को पॉज कर लीजिए, ठीक है। आगे निकलते हैं। इसमें सेवन क्वेश्चन ही था, ठीक है, सेवन क्वेश्चन ही था, आपको सेवन क्वेश्चन तक याद लर्न क्या करना था, नोट करना था। अब अगले चैप्टर की जो बात करते हैं वो है एक पोयम, जिस पोयम का नाम है माई रूम। माई रूम का जो सोल्यूशन है वो यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है। ये टिक द करेक्ट आंसर है वो जो है पहला का बी सही है, दूसरे का बी सही है, तीसरे का जो ए सही है और चौथे का सी सही है और पांचवे का बी सही है, ठीक है। आप इस तरह से मार्क लगा सकते हैं अपने नोटबुक में। अब बी थिंक एंड आंसर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सिक्स एंड सेवन यहाँ पर दिया है। आप यहाँ से क्या करिए, इसको नोट कर लीजिए या आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर है वो ये है, क्वेश्चन नंबर सेवन का जो आंसर है वो ये है, ठीक है। पढ़ते हैं आगे। अब लेसन नाइन की जो बात करते हैं वो लेसन का नाम है द विक्टर, ठीक है, द विक्टर। अब द द विक्टर जो लेसन है वो उसकी जो क्वेश्चन आंसर है या उसकी जो सोल्यूशन है वो यहाँ से स्टार्ट होती है। मार्किंग मैंने कर दी यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। लेसन फर्स्ट जो क्वेश्चन फर्स्ट है उसकी आंसर यहाँ पर, लेसन क्वेश्चन टू का आंसर यहाँ पर है, क्वेश्चन थ्री का आंसर यहाँ पर, क्वेश्चन फोर का आंसर यहाँ पर, क्वेश्चन फोर का बी का आंसर यहाँ पर, सी का आंसर यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ, फिफ्थ का है जो ए सही है, सिक्स का ए का आंसर ये है, और सिक्स का बी का आंसर ये है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, और सी का आंसर यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। यानी आपको ये टोटली क्या करना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप ना भूलें इसको। अब बढ़ते हैं आगे। अब यहाँ पर डी जो है वहाँ ये आंसर है, ठीक है, लेसन नाइन का। और अगर हम बात करें यहाँ पर थिंक एंड आंसर की, तो वो लेसन नो क्वेश्चन जो है सेवन की जो आंसर है वो ये है, और क्वेश्चन एट की जो आंसर है वो नीचे है, ठीक है, यहाँ पर। और क्वेश्चन नाइन का जो आंसर है वो यहाँ पर दिख सकता है आपको, आसानी से देख सकते हैं आप।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं एक क्वेश्चन और छूटा है क्या, नहीं बस नाइन तक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं lesson ten and last lesson की। ओके, क्लास सेवन बुक। तो जो लेसन जो टेन है उसका नाम है द टू वॉल्स, और जो टू जो टू वॉल्स है उसकी जो सोल्यूशन है वो बेसिकली यहाँ से शुरू होती है, यहाँ से देख सकते हैं। ये रीड एंड आंसर है। लेसन फर्स्ट का आंसर यहाँ पर है, सेकंड का आंसर यहाँ पर है, ठीक है। और थ्री का जो सी सही है, फोर का सी सही है, फिफ्थ का बी सही है, ठीक है, और सिक्स का सी सही है। यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ तक, ठीक है। अब क्या होगा, बी थिंक एंड आंसर, यहाँ पर लेस सेवन का कोई आंसर है वो एट का, यहाँ पर नाइन का आंसर है, ठीक है। और यहाँ पर टेन है, टेन क्वेश्चन है इसमें, ठीक है, यहाँ पर टेन है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। इस तरह से जो बुक थी, ठीक है, पूरी तरह से समाप्त हो गई। नहीं, अभी लास्ट में एक चैप्टर है, वो पोएम है, ठीक है, इनका नाम है इनविक्टस, और इनविक्टस का जो सोल्यूशन वो यहाँ से शुरू होती है। फर्स्ट का बी सही है, सेकंड का ए सही है, थर्ड का ए सही है, फोर्थ का ए सही है, फिफ्थ का ए सही है, ठीक है, इनविक्टस में, इन, इनविक्टस पोएम में। और बी थिंक का आंसर जो है वो सेवन्थ का जो सिक्स का आंसर है वो ये है, सेवन का आंसर ये है, एट का आंसर ये है, नाइन का आंसर ये है, टेन का आंसर ये है और अलेवन का आंसर ये है, ठीक है। अलेवन क्वेश्चन दिए हैं इसमें। सो ये थी Starburst books class seven all chapters question answer in single video, यानी एक ही सिंगल वीडियो में पूरे चैप्टर के जो क्वेश्चंस आंसर्स थे या सोल्यूशन थे आपको यहाँ पर मैंने प्रोवाइड कराया। आई होप आपको ये जो वीडियो है काफ़ी हेल्प करेगा। अगर थोड़ा भी अच्छा लगा हो please like and subscribe my channel. Thank you so much.